बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा।
Hi guys, welcome to my blog channel में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय कुमार, जो आपको दिखा रहा हूं blog channel. Hi guys, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे, अच्छे ही होंगे। और गाइज मैं बता देना चाहता हूं कि मैं आज अपने खेत की तरफ आया हूं। आपको दिखाता हूं दोस्तों क्या बोया है, क्या नहीं बोया है, क्या खेती है, क्या किसानी है, कैसा है, अच्छा है कि बुरा है, अच्छी खेती है, ख़राब खेती है। गाइज आज आपके सामने मैं प्रस्तुत करने वाला हूं। मैं बता देना चाहता हूं कि ये हमारे यहाँ उड़द बोया है गाइज, ये उड़द है। और हालांकि पानी की बरसात कम होने के कारण उड़द जो है दोस्तों वो सही है अपने जगह में, लेकिन बताया जाए धान की, धान की जो खेती है इस साल बारिश कम होने के कारण धान नहीं लग पाई है और ऐसे ही छीट दिया गया है, चारा के अलावा कुछ भी नहीं है गाइस। और बता देता हूँ कि हमारे यहाँ जो भी किसान रोपा लगाने के लिए धान की बेहन डाला था, बेचारा वो निराश होते हुए माथा में हाथ रखते हुए घर में आस लगाए बैठा था कि अब बारिश होगी, अब बारिश होगी, लेकिन गाइस बारिश नहीं हुई। अब उसका क्या हुआ, उसके बीवी बच्चा क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, आप ही डिसाइड करिए। एक ऐसा आदमी जो खेती किसानी पर आधारित होता है, उसके जीवन यापन के लिए सिर्फ खेती किसानी है और खेती किसानी ही उसके हाथ से छिन जाए गाइस तो क्या होगा उसके साथ, कैसी हालात होगी उसकी, क्या परेशानी उसके पास बीतेगी, आप ही डिसाइड करिए। मैं बता देना चाहता हूँ कि इस हालात में अगर खेती नहीं होगी, किसान की खेती नहीं होगी, मजदूर की खेती नहीं होगी, तो कहीं भी अन्न उत्पादन और गल्ला नहीं पहुंच पाएगा, क्योंकि खेती से ही, किसान से ही आज ये देश चल रहा है। खेती नहीं होगी उत्पादन नहीं होगा, उत्पादन नहीं होगा तो दाना नहीं आएगा, खाना नहीं मिलेगा। पैसा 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 कहाँ कहाँ से आएगा, पैसा से क्या खरीदेगा जब अन्ना ही नहीं आएगा। गाइज मैं बता देना ज़्यादा सीरियस में हो गया था। और मैं बता देना चाहता हूँ कि आपको थोड़ा सामने के कैमरा से मैं दिखा देता हूँ किस कदर से किसानी है। गाइज वीडियो को आज ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग है, वीडियो एकदम स्किप ना करिएगा, वीडियो में आज ज़्यादा ही इंटरेस्टिंग आपको आने वाला है।
और मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे भिंडी भी मैं बोल दिया हूँ, साथ में भिंडी भी है। और खेती किसानी में दोनों मिक्सचर करके भिंडी, उड़द, मूंग जो जो है सब कुछ बो दिया हूँ भाई। उड़द मूंग तो अच्छी है, लेकिन धान की किसानी जीरो से दस बीस परसेंट है। ऐसी कोई बात नहीं, जो भी बोया है, जिसके पास साधन था वो बोया गाइस। लेकिन मैं यही थोड़ा अपने बारे में बता देना चाहता हूँ कि जो है मैं बता दिया गाइस। और थोड़ा मैं अपने इधर का सामने बैकग्राउंड करके दिखा देता हूँ किस कदर से उड़द है, किस कदर से धान है। हाय गाइस, वीडियो को देखते रहिएगा। Video Vijay gold blog channel में आपका स्वागत है, देखते रहिएगा। मैं थोड़ा बैक कैमरा से दिखा देता हूँ गाइस, देखते रहिएगा वीडियो की स्क्रीन में, कहीं वीडियो में ज़्यादा ही मज़ा आने वाला है। गाइस इस तरह से कुछ खेती किसानी है हमारे इधर, और देख लीजिए जहाँ तक नज़र जा रही है गाइस, यही है हमारी खेती, यही है हमारी किसानी जो है सामने है।
बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजार।
आज मैं खेत की ओर आया था और इसी के साथ मैं सोचा कि आप लोगों को थोड़ा खेती किसानी के बारे में ब्लॉग चैनल में अपने डाल दिया जाए, ब्लॉग वीडियो बना दिया जाए, ताकि हमारे खेती किसानी के बारे में आप लोग को जानकारी हो जाए, हमारे यहाँ कैसी खेती हो रही है, कैसी नहीं हो रही है, अच्छी है, इंसान जी पाएगा कि नहीं जी पाएगा, उसकी जीवन यापन कैसा होगा, यही मैं आपके सामने थोड़ा प्रस्तुत किया हूँ। और हमारी ओर से जय हिंद, आपको दोनों हाथ से नमस्कार। मैं एक हाथ से एंगल पकड़ा हूँ मोबाइल का, इसीलिए मैं एक हाथ है दोस्तों। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद।